नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ashish gautam के साथ adda247 हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और 6 दिसंबर की मोस्ट इंपॉर्टेंट news का डिस्कशन करेंगे। पिछले तीन दिन से हम लोग सैटरडे से फ्राइडे सैटरडे, इवन सैटरडे से फ्राइडे सैटरडे मंडे से पिछले तीन सेशन हम लोगों के रिकॉर्डेड हो रहे थे। मैं रिकॉर्डेड वीडियोस प्रोवाइड कर रहा था, बट कंटेंट वाइज मेरे दोस्त कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं था। हर एक चीज़ आप तक पहुंचाई गई है। <clears throat> आज हम लोग लाइव जुड़े हैं, इंपॉर्टेंट MCQs हैं पंद्रह, ओके, उसके अलावा इंपॉर्टेंट news भी हैं। So good morning, good morning, good morning, good morning. Seminar में गए हुए थे मेरे भाई, बरेली, लखनऊ, आगरा। बड़ा बढ़िया रहा यार, मज़ा आ गया बच्चों से मिलकर। अब आप वीडियोस देख ही रहे होंगे, धीरे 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 हम आपके आप लोगों के साथ सारे वीडियोस भी शेयर करेंगे। सेमिनार का पर्पज़ <clears throat> हम लोगों का यही था कि बच्चों के साथ इंटरेक्शन किया जाए और काफ़ी प्यार मिला यार, ठीक है। बरेली से बात करें या फिर लखनऊ से बात करें, हर जगह से काफ़ी बेहतरीन तरीके से प्यार मिला है। और जल्दी मेरे भाई और भी शहरों में हम लोग विजिट करने जा रहे हैं। आप लोगों से बस गुजारिश है, प्लीज़ यार सभी लोग वीडियो के आखिरी तक बने रहिएगा। <clears throat> एक बार यार वीडियो को शेयर कर सकते हैं तो प्लीज़ यार शेयर करना स्टार्ट करिएगा, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं। सर डांस भी सही था, हाँ जी डांस का सीन तो मैं, मैं बताऊंगा, ठीक है। अभी पहले मोटिवेशनल कोट की तरफ आते हैं। अगर वक्त मुश्किल है तो काम आपके कमजोर होने से, तो काम आपके कमजोर होने से नहीं चलेगा। अगर वक्त मुश्किल है, वक्त आसान होता कब है? <laughs> जब जन्म होता है तब भी हम डिपेंडेंट होते हैं मेरे भाई, जर्नी में भी हम डिपेंडेंट होते हैं, जर्नी तो चल रही है अभी ये, ठीक है, और आखिरी पड़ाव पे भी डिपेंडेंट होते हैं। वक्त आसान होता कब है बेटा? वक्त आसान बनाना पड़ता है। चीजें किसी के लिए आसान होती नहीं है, जो आसान बना दे मेरे दोस्त उसी को लोग फॉलो करने लगते हैं। मैं फिर बोलूंगा, वक्त आसान होता नहीं है, वक्त आसान बनाना पड़ता है आपके प्रयासों से, आपकी मेहनत से, आपका जो मेरे दोस्त पागलपन है उससे। ये अंदर आग है ना तो हर एक चीज आसान हो जाएगी। पहाड़ जब रोड बन सकते हैं मेरे भाई, समझ रहे हैं ना, सिर्फ किस वजह से? अंदर आग थी। अंदर आग होना जरूरी है। जब हम लोग ग्राउंड में मिलते हैं, बच्चों से मुलाकात करते हैं, ठीक है, तो दिखता है यार लोगों में आग बहुत है, ठीक है, और जिनके अंदर आग है ना वही मेरे दोस्त कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बहुत बड़ा करके निकलते हैं। तो अपने अंदर आग पैदा करिए, ठीक है। अपने अंदर मेरे दोस्त वो आग किसी के कहने भर मात्र से, ये मोटिवेशन एंड ऑल इन, इनसे नहीं होनी चाहिए। आपके अंदर आग मेरे भाई इनर होनी चाहिए। अगर अंदर से आग उठ रही है ना तो फिर आपको कोई भी किसी भी दिन कुछ भी कहे आप पे फर्क नहीं पड़ेगा। आप किसी भी दिन थमेंगे भी नहीं, क्योंकि आप खुद को पुश करना जानते हैं, खुद को आगे बढ़ाना जानते हैं। मैंने तो यही अनुभव किया मेरे भाई। बहुत बार होता नहीं था जैसे रिश्तेदार वगैरह आते हैं और आपको पोक करने लगे, ठीक है, तो वो अंदर से ही तुम्हारे अंदर आग पैदा होनी चाहिए।
ठीक है, नहीं यार मुझे कुछ करके दिखाना है, ठीक है, अब वो रिश्तेदार पोक कर रहे तब आग पैदा हो रही है, नहीं अंदर से कुछ नहीं मुझे कुछ करके दिखाना है, वो आग बहुत मायने रखती है। अगर वक्त मुश्किल है तो काम आपके कमजोर होने से नहीं चलेगा, आपको भी मेरे दोस्त अपने प्रयासों को बेहतर करना पड़ेगा। आपने जो भी, जिस भी उद्देश्य से, जिस भी जर्नी को शुरू किया है, उस जर्नी में आपको हर तरीके से ऑब्स्टेकल मिलेंगे। आसान नहीं है, उसे आसान बनाना पड़ेगा। तो जो चीज, जो आप प्रयास भी कर रहे हो वो प्रयास हल्के नहीं होने चाहिए, उन प्रयासों में भी दम होना चाहिए। मैं हमेशा कहता हूँ बड़े गोल रखिए, बड़े उद्देश्य रखिए, बड़े ऑब्जेक्टिव रखिए, ठीक है। अगर आप बड़े गोल रखते हैं, ऊंचाई तक जाने की सोचते हैं, तो पहली चीज़ तो आपने सोच ली है, यही बहुत है मेरे भाई, बहुत लोग सोच नहीं पाते। ऊंचाई तक जाने की सोच रखते हैं ना मेरे दोस्त, सच बता रहा हूँ, आप बहुत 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 बड़ा करेंगे। ये सोचना बहुत बड़ी बात है, ठीक है। अगर आपने सोच लिया है ना, निश्चित ही आप कर ले जाएंगे। अपने प्रयास बस निरंतर रखिए, अपने प्रयासों की निरंतरता को निरंतर बनाए रखिए, जीवन आपका बेहतर होने वाला है, ठीक है। गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय श्री राधे मेरे भाई। सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का मोटिवेशनल कोड क्लियर है, Y one six eight S code लगा लीजिएगा बुक्स के लिए, बुक्स पर डिस्काउंट चल रहा है आप लोगों के लिए, ठीक है। टेस्ट सीरीज पे, माफ करेगा, टेस्ट सीरीज पे आपका डिस्काउंट है, Y one six eight S code लगाना, ट्वेंटी एट परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। पहला सवाल देखिएगा। अब ऐसा है थोड़ा और जल्दी उठना पड़ेगा क्योंकि सुबह के मौसम के लिए यूज टू होना पड़ेगा, नहीं तो क्लासेस बस <coughs> करते निकल जाएगी, ठीक है। Who has release a report World Trade Organization goods trade barometer, विश्व व्यापार संगठन गुड्स ट्रेड बैरोमीटर रिपोर्ट किसने जारी की? अब आपको एक काम करना है, ये छोटा सा काम है, रिपोर्ट करके एक टाइटल बना लो, मतलब रिपोर्ट करके एक हेडिंग लिख लो, पेज बना लो और उसमें लिखो ये रिपोर्ट, एक्स रिपोर्ट, इसे जारी किसने किया। वो बात की चीज है, उस रिपोर्ट में क्या दिया गया है, वो बाद की चीज है, उस रिपोर्ट में क्या दिया गया है। पहला हमारा उद्देश्य ये होना चाहिए कि यार पहला हमारा काम ये होना चाहिए कि ये रिपोर्ट और ये रिपोर्ट किसने रिलीज की, ये रिपोर्ट और ये रिपोर्ट किसने रिलीज करी। तो ये जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, गुड्स ट्रेड बैरोमीटर है, यार देखो यहाँ तो आंसर ही आ गया है, क्वेश्चन गलत फ्रेम हो गया है, इसको हम लोगों को डब्ल्यू टी ओ या मतलब गुड्स ट्रेड बैरोमीटर पूछना चाहिए, तो सिर्फ गुड्स ट्रेड बैरोमीटर ये रिपोर्ट किसने जारी की, and it was release by World Trade Organization. Okay, World Trade Organization के द्वारा जारी किया। मैं पीडीएफ में इसकी फ्रेम नेमिंग चेंज कर दूंगा, उसे छोड़िए। पहले तो वो डब्ल्यू टी ओ की बात कर लेते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को, फर्स्ट ऑफ जन 1995 को। हेडक्वार्टर इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में मुख्यालय हो गया। डायरेक्टर जनरल का नाम है Ngozi Okonjo Iweala. Okay, Ngozi Okonjo Iweala, clear है, Ngozi Okonjo Iweala, Okonjo Iweala. Member country कितने, मेंबर कितने, 164। जो पूछने जा रहा हूं ना वो आपका होमवर्क है और अभी एग्जाम का पार्ट रहा था। Last member country of WTO. मैंने कहा ना आसान होता नहीं, आसान बनाना पड़ता है। सब रट के जाएँगे, एक देश मेंबर है, एक इसके मेंबर है, हम रट के जाएँगे। यहाँ पर एक और चीज, last member country of WTO, okay, last member country of WTO बता सकते हो तो बहुत बढ़िया है। अभी कुछ दिन पहले अक्टूबर में एक डेटा आया था, वो डेटा ये था, मैंने यहीं पर लिंक कर दी, जब डब्ल्यूटीओ की बात हो रही तो एक डेटा और लगे हाथ पढ़ लेते हैं। जो वर्ल्ड मर्केंडाइज ट्रेड वॉल्यूम है, ठीक है, विश्व माल व्यापार की मात्रा, या यूँ कहें वर्ल्ड मर्केंडाइज ट्रेड वॉल्यूम है, इसमें उम्मीद लगाई है कि ये 2022 में 3.5% की दर से बढ़ेगा। ओके, बिफोर स्लोइंग, और 2023 में इसमें वन प्रतिशत, एक प्रतिशत की कमी देखने को मिलेगी। वर्ल्ड मर्केंडाइज ट्रेड वॉल्यूम में 2022 में 3.5% उम्मीद लगाई जा रही है ग्रोथ रहेगी, और 2023 में इसी में 1% की कमी देखने को मिलेगी। जो वर्ल्ड की जीडीपी है वो 2.8% इंक्रीज होगी 2022 में, जबकि 2023 में ये 2.3% इंक्रीज होगी। ये दो डेटा और साथ ही साथ आपको याद रखना है। वेल डन मेरे दोस्त, आंसर आ रहा है यहां पर अफगानिस्तान, ठीक है। अब आप लोगों में से जितनों ने अफगानिस्तान आंसर दिया है, निश्चित ही वो अभी हाल फिलहाल एग्जाम में रहे होंगे मेरे भाई, या मेरे प्रीवियस सेशन देखे होंगे। अफगानिस्तान यहां पर राइट आंसर बनेगा। Central government has received five thousand one, पांच हजार वन, पांच हजार एक, sorry, crore as a dividend tranche from which company? इसका आंसर करिएगा। केंद्र सरकार को किस कंपनी से लाभांश के रूप में लगभग 5001 करोड़ रुपए प्राप्त हुए हैं? अब पहली चीज तो ये लाभांश क्या होता है, डिविडेंड क्या होता है, इस बात को समझिएगा। आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो नहीं जानते डिविडेंड क्या होता है? डिविडेंड क्या होता है? बहुत सारे लोग होंगे जिनको नहीं पता होगा डिविडेंड क्या होता है। जैसे मेरे दोस्त, कोई कंपनी है, कंपनी में जब आप शेयर्स खरीदते हैं, शेयर मतलब अंश, तो आपका कंपनी की पूंजी में अंश होता है। होता है कि नहीं होता भाई? कंपनी के अगर आपने शेयर्स खरीदे हैं तो कंपनी की पूंजी में आपका अंश होगा, होगा। तो कंपनी को लाभ होगा तो उस लाभ में भी आपका क्या होगा, अंश होगा। मेरे भाई लाभ में अंश, भाई कंपनी की पूंजी में आपका अंश है, आपने पैसा लगाया है, शेयर्स खरीदे हैं, तो निश्चित ही लाभ में अंश होगा। तो लाभ में अंश को बोलते हैं लाभांश।
और इसी को इंग्लिश में बोलते हैं डिविडेंड। जब भी आप कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं तो उस पर जो प्रॉफिट होता है उसे बोलते हैं हम लोग डिविडेंड। तो गवर्नमेंट को, केंद्र सरकार को भाई उसका शेयर है यहाँ पर इस कंपनी में, इसने यहाँ पर सरकार को 5001 करोड़ रुपए दिए हैं और इसका नाम है ओएनजीसी। ओएनजीसी इंपॉर्टेंट डेटा अगले पेज पे है। ये तो बहुत सिंपल है, मुझे नहीं लगता ये क्वेश्चन एग्जाम में बनेगा, बट इस news के चलते और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। पूछ सकता है कि जो टोटल अभी तक डिविडेंड रिसीप्ट हुआ है जितनी भी सरकारी संस्थाएँ उनसे, वो कितना है? तेईस हजार सात सौ सत्तानवे करोड़ रुपए। टोटल डिविडेंड जो रिसीप्ट हुआ है सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज से, केंद्र सरकार के जितने भी उपक्रम है उनसे अब तक इस वर्ष में जितना भी डिविडेंड रिसीव हुआ है वो टोटल कितना? तेईस हजार सात सौ सत्तानवे। ओके, तेईस हजार सात सौ सत्तानवे, ये अमाउंट याद रखें, twenty three thousand seven hundred ninety seven crore rupees. आगे इन्होंने कहा ये वाला कि जो रिवाइज्ड बजट एस्टिमेट है फॉर डिविडेंड, अब इनका ये एस्टिमेट है कि यार हमें इस वर्ष में जो सीपीएसई है उनसे कितना डिविडेंड के तौर पर लेना है, इनका भी, इसका भी एक अनुमान लगा रखा है, वो अनुमान कितना है। तो जो रिवाइज्ड बजट एस्टिमेट है फॉर डिविडेंड फ्रॉम सीपीएसई, इसको कम कर दिया गया है, छियालीस हजार करोड़ रुपए पर लेकर आए हैं। मतलब पिछले जो बजट रहा था उसमें तो पचास हजार सत्ताईस करोड़ रुपए, अब इस बार की बात करें इसको घटाकर कितना कर दिया, छियालीस हजार करोड़ रुपए। अब बस इतना याद रखिए कि जो बजट एस्टिमेट है फॉर डिविडेंड फ्रॉम सीपीएसई वो कितने, छियालीस हजार करोड़ रुपए, और अभी तक हम लोगों को तेईस हजार सात सौ सतानवे करोड़ रुपए मिल चुके हैं। सिंपल है। आगे जब ये news चल रही थी तो इसमें एक सेक्रेटरी का नाम आया, वो थे दीपम सेक्रेटरी। दीपम मतलब होता है department of investment and public asset management. Okay, क्या पता पूछ ले दीपम में ए क्या है, पी क्या है, तो अब तैयार रहिए मेरे भाई, ए और पी क्या है। ओके, इसके सेक्रेटरी का नाम है तुहिन कांता पांडे। ओके, या टीके पांडे या तुहिन पांडे, कैसे भी पढ़ लीजिए, याद रखिए तुहिन कांता पांडे। जो सीपीएसई ही है, इनको बोला है कि आपको मिनिमम एनुअल डिविडेंड पे करना पड़ेगा। अब देखो यार, इस लाइन का मतलब समझा देता हूं, रट लेना, ठीक है, ज्यादा इसमें घुसने की कोशिश मत करना, नहीं तो मेरे को फाइनेंशियल मैनेजमेंट के टॉपिक पढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है, कि इतना फिर उसमें से इतना टैक्स के रूप में गया, इतना इंटरेस्ट के रूप में गया, वो सारी चीजें। आप ये समझिए कि जो सीपीएसई है इनको बोला गया है कि आपको जो कम से कम मिनिमम एनुअल डिविडेंड पे करना है वो कितना है, तीस percent of profit after tax. मतलब प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट में से आपने टैक्स पे कर दिया, उसके बाद जो प्रॉफिट बचा उस प्रॉफिट का तीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत, और ये मिनिमम है, ये पे करना पड़ता है। और five percent of net worth, five जो भी नेटवर्थ का पांच परसेंट निकल कर आएगा या फिर प्रॉफिट टैक्स पे करने के बाद जो आएगा उसका तीस परसेंट, इन दोनों में जो हायर होगा वो यहां पर पे करना पड़ता है। इस लेवल पर मुझे नहीं लग रहा क्वेश्चन बनेगा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, ये अलग से स्टैटिक के तौर पे यहां से डाल सकता है। क्लियर है भाई, किसने कितना पे किया है, क्या पे किया है। ओके, इसका आंसर अपना तीन नंबर लगा, डन। नेक्स्ट आगे, Harike wetland is located in which state? Okay, एक बच्चे ने मेरे को लखनऊ में क्वेश्चन पूछा, सर स्टैटिक कैसे प्रिपेयर करें? तो मैंने कहा ऐसा प्रिपेयर करें, जो भी Current Affairs में चल रहा है उसको पिक कर लो, ठीक है, वहीं से क्वेश्चन बनने वाला है। अलग से स्टैटिक नहीं करना, अलग से स्टैटिक करने का मतलब बहुत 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 टाइम देना। भाई राइट आंसर बनेगा यहां पर कि अपना पंजाब, ठीक है, पंजाब, इसको जरूर याद रखना। ये जो पंजाब है यहां पर है हरिके वेटलैंड। और थोड़ा डिटेल में चल लेते हैं। हरिके वेटलैंड या फिर इसको हरिके पटन भी बोलते हैं, या तो हरिके वेटलैंड बोल दीजिए या तो फिर मेरे भाई हरिके पटन बोल दीजिए, ठीक है। The largest wetland in northern India, अभी लार्जेस्ट वेटलैंड इन नॉर्दर्न इंडिया का, okay, in the border of Tarn Taran Sahib district and Firozpur district of Punjab. पढ़ लीजिएगा इसको, तरन तारन साहिब जिले और फिरोजपुर जिले की सीमा में उत्तरी भारत का सबसे बड़ा वेटलैंड है। क्या पता डिस्ट्रिक्ट पूछ ले, ओके। वैसे सिंपल है, पंजाब यार याद रख सकते हो आप लोग। हरिके वेटलैंड कहां पर है? ये पंजाब में। क्लियर भाइयों? आगे देखिएगा, news को समझना। तियोदोरो ओबियांग नगगुएमा मवासोगो, भाई दो ना दो शब्द उठा लो जो भी आपको अच्छे लगे ना, सबसे बढ़िया। तियोदोरो, तियोदोरो मवासोगो, ओके, तियोदोरो मवासोगो ये प्रेसिडेंट बनाए गए हैं निम्न में से किसी एक देश के। उस देश का नाम क्या है जिसके ये राष्ट्रपति बने हैं? 95% वोट मिले, सोचिए एक तरफा जीते ये, एक तरफा जीत मेरे भाई, 95% वोट मिले हैं यहां पर इनको। तो तियोदोरो मवासोगो ये किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो आंसर यहां पर बनेगा भाई इक्वेटोरियल गिनी, ओके, इस इक्वेटोरियल गिनी के इनको राष्ट्रपति चुना गया है। अब देखो मेरा एक पर्पस है, वो मैं पर्पस अकम्प्लिश करता रहूंगा धीरे धीरे, और वो ये है कि जितने भी हमारे स्पोर्ट्स रिलेटेड इवेंट हैं मैं एक ना एक दिन पिक करके कवर कराता रहूंगा। जैसे कि आज मैंने ऑप्शन में सेट करें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बारे में, okay, T twenty world cup इस पे चर्चा करेंगे। जितने भी ऑप्शन है T twenty world cup men's women's, क्योंकि अभी news में रहा था, आयोजित हुआ इस कारण से भी और कुछ वेन्यू डिक्लेयर किए गए उस कारण से भी। पहले मुद्दे की बात है, news पे आ जाते हैं। तियोदोरो मबासोगो, ये नाम याद रखना, he has become world longest serving ruler. अब ये दुनिया के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले शासक बन गए हैं। He is the world largest longest serving president of over four decade, और ये दुनिया के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले राष्ट्रपति हैं, चार दशकों से अधिक से भी, ठीक है, चार दशक हो चुके हैं यहाँ पर। He is the world longest serving president of for over four years, four decade. Four year तो चार साल होते हैं, फोर डिकेड मतलब लगभग एक डिकेड में दस साल है मेरे भाई, तो आप चार डिकेड कैलकुलेट कर सकते हैं।
सर आप जब भी MCQ करवाते हैं तो बता दिया करें कि नया है कि पुराना है। अरे वाह क्या बात है बेटा, बहुत बढ़िया, नया है कि पुराना, इसका मतलब रोज नहीं आते हो है ना, कभी कभी आते हो, रोज आओगे तो शायद ये सवाल ही नहीं पूछना पड़ेगा, ठीक है। पापा सुनो ना, बता दिया करो ना हमारे घर का एड्रेस क्या है। मम्मी यार आपके चक्कर में मैं पड़ोसी के घर में घुस गया। क्यों बेटा क्या हुआ, आपने मुझे बताया नहीं कि आज मेरे घर का एड्रेस ये था, कल मेरे घर का एड्रेस वो होगा। अरे भाई एड्रेस तो सेम ही रहेगा, हाँ, एड्रेस तो सेम ही रहेगा, अगर पता होगा कि रोज अपने घर ही आना है, ठीक है। <laughs> रोज आ रहे हो तो फिर दिक्कत नहीं है, रोज आ रहे हो तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, एड्रेस थोड़ी बदलने वाला है भाई, एड्रेस तो सेम रहेगा ना। तो आइए ना, अगर रोज रेगुलर आते हो ना तो सब पता होता है, नहीं आते तो बेटा ये लगता है, ठीक है। अब आते हैं उधर बाईस का जो ICC men's T twenty world cup है ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में हुआ, अभी इंग्लैंड ने जीता था। दो हज़ार चौबीस का वर्ल्ड कप यूएस और वेस्ट इंडीज होस्ट करेगा, ओके, यूनाइटेड स्टेट और वेस्ट इंडीज होस्ट करने जा रहा है इसको। फिर दो हज़ार छब्बीस का जो वर्ल्ड कप है बेटा इसे इंडिया श्रीलंका होस्ट करेगा। दो हज़ार अट्ठाईस का जो वर्ल्ड कप है ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड होस्ट करेगा। दो हज़ार तीस का world cup England Ireland Scotland host करेगा। क्लियर है भाई, डन मेरे दोस्त। अब देखो समझना, अब इसको ऐसे नहीं पढ़ पाओगे तुम लोग। अब कहीं ना कहीं अपने थॉट में यार सोचो यार दो हज़ार बाईस का तो ऑस्ट्रेलिया ने होस्ट किया, दो हज़ार चौबीस का अच्छा यूएस और वेस्ट इंडीज होस्ट करेगा, दो हज़ार छब्बीस का इंडिया और श्रीलंका होस्ट करेगा, दो हज़ार अट्ठाईस का ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड करेगा, फिर दो हज़ार तीस का इंग्लैंड आयरलैंड स्कॉटलैंड करेगा। ऐसे याद करोगे तब जाके होगा, ठीक है। दो हज़ार तीस का हो गया इंग्लैंड आयरलैंड स्कॉटलैंड, फिर दो हज़ार अट्ठाईस का हो गया ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड, फिर भाई इंडिया श्रीलंका दो हज़ार छब्बीस का, दो हज़ार चौबीस का यूएस वेस्ट इंडीज। ये पुरुषों के इवेंट हो गए, ये महिलाओं का। दो हज़ार तेईस का ICC women T twenty world cup South Africa, फिर दो हज़ार चौबीस का आईसीसी वीमेन, ये अभी रिसेंटली अनाउंस किया गया है। दो हज़ार चौबीस का ICC women T twenty world cup Bangladesh, और फिर दो हज़ार छब्बीस का ICC women T twenty world cup England. Clear है भाइयों, ठीक है, डन। आगे बढ़ते हैं। Ministry of Ayush announces setting up of academic chair in Ayurvedic science at which university? Ayush मंत्रालय ने किस यूनिवर्सिटी में आयुर्वेदिक विज्ञान में शैक्षणिक पीठ स्थापित करने की घोषणा की है या एक एकेडमिक चेयर स्थापित करने की घोषणा की है? इसका आंसर करिएगा, आंसर करिए भाई। <clears throat> अरे दादा मतलब गलत बोला मैं, एक परसेंट भी गलत नहीं बोला, ठीक है। Western Sydney University Australia, okay, तो जो ये ऑस्ट्रेलिया की वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी है, ओके, इसकी बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर, वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है, एक एकेडमिक चेयर स्थापित करेगा आयुर्वेदिक साइंस में। क्लियर है? ये जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने है इसने फॉर्मली अनाउंस कर दिया है कि जो आयुर्वेद एकेडमिक चेयर होगी ये वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी में बेस्ड होगी, ओके।
जो एनआईसीएम हेल्थ रिसर्च मतलब वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी का जो NICM, NICM health research institute है, वहाँ पर इसको स्थापित किया जाएगा with tenure for period of 3 years, 3 सालों के लिए। सिंपल है यार, लैंग्वेज है, रीड कर लेना इसको। अपने को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है यार इतना याद रखना कि एकेडमिक चेयर आयुर्वेदिक साइंस में मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के यूनिवर्सिटी में सेटअप कर रहा है तो Western Sydney University, okay, Western Sydney University. Australia की कैपिटल कैनबरा है, करेंसी डॉलर चलती है, ओके, ऑस्ट्रेलिया की capital Canberra, currency dollar. Next यार, अकॉर्डिंग टू आरबीआई, ये बड़ा इंपॉर्टेंट न्यूज आई है। <clears throat> मैंने बोला रिपोर्ट हमेशा इंपॉर्टेंट बनेगी। अभी बैरोमीटर वाली रिपोर्ट किसने जारी की? डब्ल्यूटीओ ने। एक और रिपोर्ट आ गई, handbook of statistic on Indian state, okay, handbook of statistic on Indian state 2021-22। तो ये जो handbook of statistic on Indian state 2021-22 है, इसका सेवेंथ एडिशन, सातवां संस्करण आरबीआई ने जारी किया, ओके। तो आरबीआई ने इसका सेवेंथ एडिशन जारी किया, उसके आधार पर पूछा है कि कौन सा स्टेट जहाँ पर highest grid interactive renewal power capacity है, मतलब किस राज्य में सबसे अधिक ग्रिड अक्षय ऊर्जा क्षमता है, ओके। सिर्फ इतना याद रखिए, ग्रिड रिन्यूअल पावर कैपेसिटी सबसे ज्यादा किस राज्य में है। रिपोर्ट का नाम क्लियर हो गया, रिपोर्ट किसने जारी वो क्लियर हो गया, रिपोर्ट का एडिशन क्लियर हो गया। मेरा सवाल सिंपल सा है, कौन टॉप पर है? Who is the minister of Ayush? Sarbananda Sonowal, okay, Sarbananda Sonowal बेटा। Minister of port shipping waterways भी वही है, राज्यसभा एमपी फ्रॉम असम वही है मेरे भाई, ओके। आंसर यहाँ पर बनेगा कर्नाटक टॉप पर बैठा हुआ है, ठीक है, फर्स्ट पे कर्नाटक है, फिर तमिलनाडु, फिर गुजरात, फिर महाराष्ट्र, इस तरीके से टॉप 4 स्टेट है, उत्तर प्रदेश नहीं है, ठीक है। कर्नाटक, तमिलनाडु, गुजरात और महाराष्ट्र। देखिएगा Karnataka at the top position, Karnataka जो है वो टॉप पोजीशन पर रहा है। सबसे ज्यादा अगर highest grid interactive renewable power capacity है वो कहां पर है? कर्नाटक में। कितनी उस पर भी चर्चा करेंगे। State had a total installed capacity of 15,463 megawatt. Exact शब्द रखिएगा, आरबीआई की रिपोर्ट है, वो नॉर्मल रिपोर्ट नहीं है। क्या पता जब स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आए तो आपसे 3 स्टेटमेंट लिख के दे दे और 15,000 की जगह 14,000 कर दे, तब तुम तो रट्टा मार के गए थे, सिर्फ इतना पॉइंट, इतना ही तो रट्टा मार के जाते हैं हम लोग। पहले पे कौन है, दूसरे पे कौन है, तीसरे पे कौन है। कैपेसिटी पढ़ के याद रखिएगा 15,463 मेगावाट, ओके। तमिलनाडु की है 15,225 मेगावाट, ज्यादा अंतर नहीं है। तीसरे नंबर पे गुजरात है 13,153 मेगावाट, ओके। और उसके बाद फिर यहां पर थर्ड पोजीशन वाइल महाराष्ट्र चौथे नंबर पे 10,267 मेगावाट, ओके। अब महाराष्ट्र के बाद फिर राजस्थान, थारो राजस्थान, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, इस तरीके से याद रखना। हम लोगों को टॉप 5 तो कम से कम रीड करके चलने हैं, ठीक है भाइयों, क्लियर है इतना? चलो आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्त।
क्वेश्चंस का लेवल देखिएगा, मजा आ जाएगा आपको। अब डेली बेसिस पे हम लोग 15 से 20 डेली MCQ कवर करने जा रहे हैं। What is the name of a module? वाह भाई वाह, एक मॉड्यूल का नाम पूछा है। एक ऑनलाइन ओरिएंटेशन कोर्स है for all new appointees in various government department. ये बड़ा बढ़िया इनिशिएटिव लिया है मेरे दोस्त। जैसे कि हम अपना बताते हैं, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में जब भी कभी भी कोई आता है तो उसको मेरे दोस्त ठोक पीट कर तैयार किया जाता है, प्रॉपर उसकी ट्रेनिंग एंड ऑल सारी चीजें की जाती हैं। थोड़ा गुनगुना पानी लाना और एक बॉटल रख दो प्लीज, ठीक है, एक बॉटल में रख दो। तो कहने का मतलब क्या है मेरे भाई, उनको तैयार किया जाए। ऐसी सरकारी विभागों में भी अगर कोई जा रहा है तो उसको ट्रेनिंग दी जाए, उसको प्रॉपर तैयार किया जाए। तो यहां पर उसी के लिए एक मॉड्यूल लॉन्च किया, एक ऑनलाइन ओरिएंटेशन कोर्स होगा for no all new appointees in various government department. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया था। इसका नाम क्या है? क्या बात है, पीएमईजीपी। हाय दिल जीत लेते हो, पीएमईजीपी इतना बढ़िया, मतलब अल्टीमेट मजा आ गया इतना गलत आंसर सुन के। है पीएमईजीपी, निपुण, पालन 1000, बेटा बच्चों के लिए ये था, या नीपम हो गया, ये कोई भी नहीं है। कर्म योगी प्रभम प्रारंभ, ओके, कर्म योगी प्रारंभ, ये इनिशिएटिव है, ये एक मॉड्यूल है कर्म योगी प्रारंभ, इसको लॉन्च किया गया है। एक ऑनलाइन ओरिएंटेशन कोर्स है, जितने भी नए अपॉइंटीज रहेंगे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में उनके लिए। क्लियर है भाइयों? अब आपके लिए होमवर्क में ये निपुण मैं करा चुका हूं ये, लेकिन निपुण, पीएमईजीपी, पालन और नीपम, इनको प्लीज पढ़िएगा, नहीं तो मैं कल आपको इसका इससे रिलेटेड डेटा आपको अवेलेबल करा दूंगा। अभी कुछ दिन पहले आप लोगों ने देखा था रोजगार मेला, लोगों ने कहा भी अरे यार रोजगार मेला है, इस ये मोदी जी ने कैसे यार सत्तर हजार पचहत्तर हजार लोगों को कॉल लेटर दे दिया, मतलब कॉल लेटर का मतलब है ज्वाइनिंग लेटर दे दिया। तो ये वही हैं जो सरकारी विभागों में पेपर दे के सेलेक्ट हुए हैं। अभी हाल फिलहाल जो भी सरकारी विभागों, विभागों में सेलेक्ट हुए हैं उन्हीं को ये मेरे दोस्त लेटर दिया गया है। As a part of the Rozgar Mela, prime minister Narendra Modi ji ने इकहत्तर हजार अपॉइंटमेंट लेटर भी दिए थे न्यू रिक्रूट को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। कुछ दिन पहले हम लोगों ने पढ़ा था अक्टूबर में भी कि लगभग पचहत्तर हजार जो बच्चे हैं, सेवेंटी फाइव थाउजेंड जो लोग हैं, उनको रोज उनको यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किया गया था अपॉइंटमेंट लेटर। अब 71 को भी किया गया था। उसी दौरान इनके द्वारा एक ऑनलाइन ओरिएंटेशन कोर्स भी लॉन्च किया गया था, इसका नाम है कर्मयोगी प्रारंभ। ओके, प्रारंभ। क्लियर है भाइयों? नेक्स्ट यार आगे बढ़ते हैं। ऑथर खालिद जावेद, इनकी है the paradise of food, which is translated by Baran Farooqi from Urdu. One fifth JCB prize for literature. बाप रे बाप, एक ही सवाल में तीन लाइनों में काफी कुछ आ गया। What is the prize money? अब आप कहोगे आपने प्राइज मनी क्यों पूछी, एग्जाम में सवाल बनता है, लेकिन इस अवार्ड की प्राइज मनी लाजमी बनती है। साहित्य के क्षेत्र में सबसे ज्यादा प्राइज मनी है इस अवार्ड की। ओके, या यूं कहें सबसे ज्यादा इनामी राशि मिलती है 25 लाख रुपए। ठीक है, 25 लाख रुपीज यहां पर दिए जाते हैं। अब सबसे पहले तो न्यूज को समझ लीजिए। जेसीबी जो प्राइज दिया गया है।
वो ऑथर खालिद जावेद की the paradise of food के लिए दिया गया है। और इसको ट्रांसलेट किसने किया था? बरन फारूकी ने। ये इंपॉर्टेंट है, उर्दू में बरन फारूकी। डन मेरे दोस्त, अब समझना इस news को। The book originally publishes as a Nemat Khana. 2014 में इसको जब 2014 में इसको पब्लिश किया गया तो नेमत खाना के रूप में इसे प्रकाशित किया गया था। फोर्थ ट्रांसलेशन है टू विन द अवार्ड, मतलब चौथा ट्रांसलेशन है, चौथी दफा ये अवार्ड दिया गया। And the first work in Urdu, पहली दफा कोई ट्रांसलेशन है जिसमें कि उर्दू में यहाँ पर सम्मानित किया गया। लिखा था ना बाय बरन फारूकी फ्रॉम उर्दू। तो इस लाइन को जरा ढंग से पढ़ लीजिएगा, जहन में रखिएगा। फोर्थ ट्रांसलेशन है to win the award in first work in Urdu. और थोड़ा डिटेल में देखते हैं। जेसीबी प्राइज 2018 में एस्टेब्लिश हुआ था, ओके, इंडियन लिटरेसी अवार्ड है एंड ये हर साल दिया जाता है। 25 लाख रुपए या फिर इकतीस हजार यूएस डॉलर इसमें नामी राशि रहती है। और it has been called India's most valuable literature prize, और ये भारत का मोस्ट वैल्यूएबल लिटरेचर प्राइज है। अंग्रेजी में काम करने वाले एक भारतीय लेखक या एक भारतीय लेखक के द्वारा अनुवादित कथा साहित्य के विशिष्ट कार्य के लिए इसे सालाना पुरस्कार 25 लाख रुपए पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। <clears throat> क्लियर है भाइयों, समझ में आ गया? अवार्ड का नाम क्या है, ओके, कब इंस्टीट्यूट किया गया वो क्लियर है, प्राइज मनी क्लियर है, क्यों दिया जाता है वो क्लियर है, ओके। इंडिया का मोस्ट वैल्यूएबल लिटरेचर प्राइज बोलते हैं हम लोग, साहित्य पुरस्कार बोलते हैं। इस वर्ष किसको दिया गया, किस किताब के लिए दिया गया, ट्रांसलेटर का नाम क्या, ऑथर कौन है। I hope यार सारी चीजें क्लियर होंगी। ओके, नेक्स्ट यार, union minister of AYUSH port shipping waterways. लीजिए आपके सवाल का आपको जवाब मिल गया कि आयुष मिनिस्टर कौन है। Minister of AYUSH port shipping waterways, इनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल साहब, राज्यसभा एमपी फ्रॉम असम। इन्होंने अभी एक state of art complex inaugurate किया है। अब ये स्टेट ऑफ आर्ट कॉम्प्लेक्स का मतलब है अत्याधुनिक एक परिसर। स्टेट ऑफ आर्ट कॉम्प्लेक्स किस चीज का? Regional research institute of Unani medicine. तो एक regional research institute of Unani medicine, regional research institute of Unani medicine, इसका अभी एक इनॉग्रेशन कहां पर किया गया? सिंपल सा ये है, किस शहर में, निम्न में से किस शहर में इसका इनॉग्रेशन किया गया है एक कॉम्प्लेक्स का, अत्याधुनिक परिसर का उद्घाटन, क्षेत्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान के अत्याधुनिक परिसर का उद्घाटन कहां पर किया गया? वैसे तो आप लोग अगर तुक्का लगाओगे तो आप इस तरफ जाओगे असम के सिलचार में, और यही अपना राइट आंसर है। ओके, कहां पर? असम के सिलचार में। क्लियर है भाइयों, आगे बढ़ते हैं। ये न्यूली ओपन जो इंस्टीट्यूट है अपने तरीके का पहला नॉर्थ ईस्ट में on Unani medicine, okay, and new complex ये साढ़े तीन एकड़ में फैला हुआ है, लगभग 48 करोड़ रुपए की लागत से इसको बनाया गया। ओके, 48 करोड़ रुपए। ये जो कॉम्प्लेक्स है इसको national project construction corporation NPCC के द्वारा डेवलप किया गया है। अच्छा पॉइंट है ये वाला। इसको फिर सीपी, ये जो central council for research in Unani medicine है, इसको हैंडओवर कर दिया गया था। इसे भी पढ़ लीजिए। मैंने हर एक पॉइंट जो बहुत जरूरी है वो सारे ऐड कर दिए। देखो इस तरीके से पूछ लेता है, अगर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन दे दे तो डेफिनेटली वो एकड़ में पूछ लेगा एरिया कितना है या टोटल लागत कितनी रही, इन्वेस्टमेंट कितना रहा है, ठीक है। ये नॉर्थ ईस्ट का किस नंबर का यूनानी मेडिसिन में वहां लिख दे कि फर्स्ट सच की जगह सेकंड थर्ड फोर्थ, इस तरीके से कुछ भी लिख दे, तो हम लोगों को ये सारी चीजें रीड करके चलनी है। ओके, नेक्स्ट यार, फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट इनका नाम है हामिद अंसारी। इन्होंने अभी इंदिरा गांधी जो प्राइज है for peace disarmament development of 2020-21, ये प्रथम को दिया था। अब ये प्रथम क्या है? प्रथम एक एनजीओ है, ये एक एनजीओ है जो कि एजुकेशन के क्षेत्र में काम कर रहा है। प्रथम एक एनजीओ है जो एजुकेशन के क्षेत्र में काम कर रहा है। अगर यार दोस्त मैं एग्जामिनर की अगर सोच को पकड़ूं, कहीं ना कहीं जो राइट now वो मतलब इतना खुद को चतुर बनता है, वो किस तरीके का सवाल पूछेगा? वो पूछेगा कि ये जो प्रथम है, प्रथम ही किस प्रकार का एनजीओ है, ठीक है। एक ऐसा एनजीओ जो एजुकेशन के क्षेत्र में काम कर रहा है, एक ऐसा एनजीओ जो साइंस के क्षेत्र में काम, मतलब अलग-अलग तरीके से ऑप्शन आपको दे देगा। तो उसकी चतुरता को ध्यान में रखिए, एक एनजीओ है जो कि कहीं ना कहीं एजुकेशन के फील्ड में काम करता है, और इसी एनजीओ को गांधी प्राइज दिया गया for peace disarmament development, okay, 2021 के लिए। डन है मेरे भाई, इंदिरा गांधी प्राइज दिया गया है। अब सवाल यहां पर यह है, इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? First awarded in which year? ये पहली दफा इंदिरा गांधी प्राइज किस वर्ष दिया गया था? 1998, 1988, ओके, 1988, 1986, 1986 आंसर है मेरे भाई। <clears throat> क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिएगा। The prize carry cash award of 2.5 million Indian rupee with a citation, मतलब भारतीय 2.5 मिलियन भारतीय रुपए का नगद पुरस्कार रहता है, एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। 1986 में पार्लियामेंटेरियंस फॉर ग्लोबल एक्शन, इसको पहली दफा ही अवार्ड दिया गया था 1986 है मेरे भाई। Next, which state government has launch Amar Sarkar portal? किस राज्य सरकार ने अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया? अमर सरकार पोर्टल किस राज्य सरकार के द्वारा? आज की इंपॉर्टेंट news की तरफ आएंगे मेरे भाई, लेकिन 15 ये भी इंपॉर्टेंट news ही चल रही है हमारी, ये 15 के 15 MCQ खुद में नहीं चल रहे हैं। ओके, सो राइट आंसर बनेगा यहां पर त्रिपुरा, ठीक है, त्रिपुरा। त्रिपुरा के तो अब देखो ये पूछ एक अपना एक बनाना है पोर्टल और एप्लीकेशन करके अगर बना लोगे तो और बढ़िया है। पोर्टल और एप्लीकेशन लिख लेना, ठीक है, पोर्टल एंड एप्लीकेशन एक अपने नोटबुक में लिख लो और उसमें लिखते चलो ये फलाना फलाना पोर्टल इस पर्पज से इसने लॉन्च किया है। अब वह कंपनी भी हो सकती है, वह सरकार भी हो सकती है, वह कोई इंस्टीट्यूट भी हो सकता है, तो हर तरीके से आपको ध्यान रखना है। तो त्रिपुरा की जो राज्य त्रिपुरा राज्य सरकार ने अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया था, जितनी भी केंद्र और राज्य सरकार की इस योजनाएं हैं उनको हर एक घर तक पहुंचाने के लिए, ठीक है भाइयों। अगला देखिएगा, किस company, which company is the only country to have received leadership in family planning award 2022? बाप रे बाप, फैमिली प्लानिंग में लीडरशिप के लिए किस संस्था को सम्मानित, किस देश को सम्मानित किया गया है? Which country is the only country to have received leadership in family planning award 2022 in the country category at International Conference on Family Planning, which was held in Thailand, Pattaya City? ओहो, कितने सारे पॉइंट बन जाएंगे। मतलब इंटरनेशनल जो कॉन्फ्रेंस रही थी ऑन फैमिली प्लानिंग, ये आपके थाईलैंड के पटाया सिटी में रही। एक पॉइंट तो ये बन गया। दूसरा, कंट्री कैटेगरी में किस देश को सम्मानित किया गया है leadership in family planning award 2022 में? अपना प्यारा भारत। ओके मेरे भाई, तो कौन है यहां पर? इंडिया को सम्मानित किया गया, अपने प्यारे भारत को सम्मानित किया गया। आगे देखिएगा, board room, board room to community ESG, carbon neutrality, operational safety and greener solution. It is the theme of Indian Chemical Council Sustainability Conclave. या तो सवाल ये भी ऐसे आ सकता है, Indian Chemical Council Sustainability Conclave का विषय क्या है? थोड़ा टफ लैंग्वेज लिखी है तो मैंने MCQ में डाल दिया, अदरवाइज तुम लोग पढ़ोगे नहीं। ये board room to community ESG, carbon neutrality, operational safety, greener solution, ये विषय है Indian Chemical Council Sustainability Conclave का। और इसको किस शहर में आयोजित किया गया था? तो मित्रों नई दिल्ली में रही थी। कहां पर? न्यू दिल्ली में इसको आयोजित किया गया था। क्लियर है? नई दिल्ली में। डन। आगे इसको ऑर्गेनाइज किया गया यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम। अब समझिएगा, जब ये वाला मैंने स्टेटमेंट पढ़ा ना तो मेरे लिए न्यूज इंपॉर्टेंट ज्यादा हो गई, क्योंकि इसको ऑर्गेनाइज किसने किया? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने, UNDP, okay, United Nation EP and International Council of Chemical Association. तो International Council of Chemical Association and UNEP, इन दोनों ने मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर के साथ मिलकर, Ministry of Environment Forest Climate Change के साथ मिलकर इसको ऑर्गेनाइज किया था। अब यहां से स्टैटिक तौर पर हमें क्या-क्या चीजों को कवर करना चाहिए, ये आपके लिए होमवर्क ही है मेरे भाई। आपको कवर यहां पर करना है यूएनईपी क्या है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम क्या है, ठीक है। इसके साथ अगर इसकी रिपोर्ट भी पढ़ सकते हो कौन-कौन सी जारी करता है तो और बेहतर होगा। Point number one. Point number two यहां पर लिखा है International Council of Chemical Association, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तीसरा, environment forest climate change ministry किसके पास है। चौथा मेरे भाई यहां पर केमिकल एंड फर्टिलाइजर मिनिस्ट्री किसके पास है। ये मंत्रालय कौन, ये दो व्यक्ति देख रहे हैं, ये चारों पॉइंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है, डन। मतलब यूएनईपी के बारे में भी, आईसीसीए के बारे में, International Council of Chemical Association, Environment Forest Climate Change Ministry और केमिकल फर्टिलाइजर मिनिस्ट्री कौन कौन होल्ड करता है, ये सब पता होना चाहिए। नेक्स्ट यार, Which state government has signed an MOU with Indian Council of Cultural Relation to help artists from state and handicraft? मतलब किस राज्य सरकार ने राज्य के कलाकारों हस्तशिल्प की मदद के लिए भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर करिएगा मेरे भाई, आंसर करिए दोस्त।
बिहार। ओके, बिहार यहाँ पर राइट आंसर है। बिहार ने अभी Indian council of culture relation के साथ एक समझौता किया था, जो आर्टिस्ट रहेंगे राज्य के, ओके, उन सभी को मदद करने के लिए। अब बिहार याद रखिए और आईसीसीआर याद रखिए। अब बतौर स्टैटिक आईसीसीआर भी इंपॉर्टेंट बनता है। आईसीसीआर कब बना मेरे भाई, हेडक्वार्टर कहाँ पर है, चेयरमैन कौन है, तो ये मैं आपके दिमाग में डाल रहा हूँ चीजें कि जब भी कोई संस्था है तो संस्था को पकड़िए, उसकी स्थापना दिवस, उसका हेडक्वार्टर, उसके चेयरमैन, अध्यक्ष, एमडी, सीईओ जो भी है वो सारे पकड़ लीजिए। ओके, इंडिया ने भी कहा है कि जो ASEAN India science and technology fund है उसमें एक निश्चित अमाउंट कंट्रीब्यूट करेगा। वो अमाउंट कितना है? अब फिलिस्तीन रिफ्यूजी के लिए भी भारत दे रहा है, यूनाइटेड नेशन में हिंदी के प्रमोशन के लिए भी भारत दे रहा है, अलग-अलग चीजों में इंडियन गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करता है, ओके, अलग-अलग फंड में। तो यहाँ पर ASEAN India science and technology fund है, उसमें भारत ने कितना पैसा कंट्रीब्यूट किया है public health, renewable energy, smart agriculture, इन क्षेत्रों में कोऑपरेशन को और बेहतर करने के लिए। सिंपल सा अमाउंट, ओके, बहुत बढ़िया, राइट आंसर बनेगा मेरे दोस्त 5 million US dollar. Okay, 5 million US dollar, clear है भाइयों, 5 मिलियन यूएस डॉलर। ये रहे आज के 15 सवाल। अब बढ़ते हैं आज की इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ। ओके, आज मेरी फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लास होगी, मंडे वेंसडे फ्राइडे ही होती है, बट आज ट्यूसडे है मेरे दोस्त, हम लोग आज भी क्लास कवर करेंगे क्योंकि फ्राइडे को क्लास नहीं हुई थी। तो इसमें वॉरियर 5.0 की आज क्लास होने वाली है, जिनके पास वॉरियर प्रो है या bank महापैक या महापैक प्लस, इसमें जुड़ जाएगा। ओके, और नहीं है तो बेटा वाई वन सिक्स एट कोड लगा के इसमें एडमिशन ले लीजिएगा। एंड में बताऊंगा इसके बारे में सारी चीजें। अब जरा समझना, ये भाई साहब हैं और इनको अभी इन्होंने मतलब रिजाइन कर दिया। इनका नाम है, मतलब वोडाफोन के जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं Nick Read will step down. Vodafone के मुख्य कार्यकारी अधिकारी निक रीड पद छोड़ देंगे। मैं कभी ना ये बहुत रेयर पढ़ाता हूं कि यार किसने पद छोड़ा है, ओके, लेकिन हाँ साथ के साथ इंटरिम बना दिए गए, इसलिए इस लाइन को कंप्लीट कर लेते हैं। He will replaced on an interim basis by finance chief officer Margherita Della Valle. Okay, Margherita Della Valle, simple शब्दों में अब ये वोडाफोन के जो सीईओ हैं, ओके, इनका नाम क्या है, Margherita Della Valle. Done, Margherita Della Valle, बस इतना आपको याद रखना है। अब ये इंटरिम है, अभी परमानेंट नहीं, इंटरिम हो सकता है कुछ दिन बाद इन्हीं को बना दिया जाए, बट राइट now आपको बस इतना याद रखना है। पहले ये सीईओ थे, इन्होंने रिजाइन कर दिया, ये एक तरीके से ये स्टेप डाउन, ओके, और दूसरा अब किनको इंटरिम बना दिया गया, वो सारी चीजें। ओके, नेक्स्ट यार, डाबर इंटरनेशनल लिमिटेड के अभी हाल फिलहाल बतौर सीईओ किन्होंने ज्वाइन किया, राघव अग्रवाल ने। तो ये जो राघव अग्रवाल हैं ये सीईओ बन गए हैं डाबर इंटरनेशनल लिमिटेड के। वन लाइनर न्यूज है, पीएचडी करने मत बैठ जाना है इसमें, दिमाग लगाओ ज्यादा, बस यार डाबर क्या है, ये क्या है, वो क्या है, सिर्फ इतना। डाबर इंटरनेशनल लिमिटेड सीईओ कौन बने, राघव अग्रवाल बने हैं। कृष्ण कुमार, कृष्ण कुमार चुटानी की जगह पे इनको यहां पर बनाया गया है। ओके, कृष्ण कुमार चुटानी की जगह पे अभी हाल फिलहाल राघव, राघव अग्रवाल को डाबर इंटरनेशनल लिमिटेड का सीईओ अपॉइंट किया गया है। क्लियर? अब समझना, आप में से दो चार घड़े चौधरी हैं। कैसे चौधरी हैं? सर एक बात बताइए, पूछेंगे सर एक बात बताइए, जो ये डाबर इंटरनेशनल लिमिटेड है, एक काम करें उसके सिर्फ सीईओ का नाम याद कर लें, ये याद ना करना किसको रिप्लेस किया है, समझना, हर चीज में कटौती करना है। देखो डीए अगर क्वेश्चन पूछता है सीईओ वाला तो ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बहुत बेसिक क्वेश्चन। पहले तो अपॉइंटमेंट पूछ रहा है वही बहुत बेसिक है, ठीक है। और दूसरा अगर वो मेरे दोस्त सीईओ पूछ रहा है यहां पर सीईओ, तो ये भी बेसिक क्वेश्चन है। अगर वो पूछ लेता है रिप्लेस किसको किया, ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि बहुत रेयर होता है कि बच्चे रिप्लेस पढ़ते हैं। अभी तो आप चलो current affairs पढ़ रहे हो, आपने पढ़ लिया, नोट्स में भी लिख लिया, but at the time of examination जब अपने पास 5, 10, 15 दिन बचते हैं, उस टाइम पर आप सिर्फ उतना पढ़ते हो जितना आपको पता है कि हाँ यार इतना कर लेना चाहिए, इन वाली चीज को आप स्किप कर जाते हो। रेगुलर रहने का ये फायदा है कि हाँ आपको पता है डाबर लिमिटेड के सीईओ ये बने, इन्होंने इनको रिप्लेस किया। अब मैं कह रहा हूँ एग्जाम टाइम पे भी आपने नहीं पढ़ा, लेकिन हाँ रेगुलर सेशन में पढ़ा, धुंधला धुंधला याद रहता है, टिक लग जाता है। तो ये मैं बोलता हूँ रेगुलर सेशन का फायदा आपको ये मिलता है कि बहुत सारी चीजें ऑटोमेटिकली होती रहती हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि रिप्लेसमेंट आपको अपॉइंटमेंट में पकड़ के चलना है। एक और लेवल का क्वेश्चन पूछा था इन्होंने। अब देखो दिमाग है किसी भी तरीके से, अब अगर नॉर्मल कोई पूछेगा तो ये भी पूछ सकता है कि हमारे पिताजी का हमारा एड्रेस क्या, अगर पड़ोसी का एड्रेस पूछ रहा है तो मेरे भाई निश्चित ही कहीं ना कहीं दिक्कत वाली बात है ना। तो इन्होंने ये पूछ लिया एक्स वाई जेड संस्था में कि ये व्यक्ति नियुक्त होकर आए, इससे पहले ये व्यक्ति कहां पर काम करते थे। अब आप मुझे बताइएगा, सच बताना, अगर मैं आपको बोलता हूं किसी पीडीएफ से पढ़ने के लिए तो आप ये वाला पॉइंट पढ़ोगे? ये वाला पॉइंट पढ़ोगे? नहीं पढ़ोगे यार। लेकिन एग्जामिनर पूछ लेता, फिर बच्चे कहते हैं अरे सर ये तो पढ़ाया हुआ नहीं आया, समझना। लेकिन लास्ट टाइम पे तुम करते क्या, एक्स वाई जेड संस्था में इनकी नियुक्ति हुई, इन्होंने इनको रिप्लेस किया। लेकिन एग्जामिनर अगर ये पूछ लेता कि जो व्यक्ति नियुक्त हुआ उससे पहले वो क्या कर रहा था, तो उल्लू है ना यार, वो गलत कर रहा है ऐसा ना। इस तरीके के क्वेश्चन बनाने का मतलब तो यही है कि आप देना नहीं चाहते नंबर, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन मेरे दोस्त आप लैंग्वेज में कवर कर सकते हैं डेली बेसिस पे, बट यार at the time of examination कोई बच्चा इस पॉइंट को नहीं कवर करेगा। रिप्लेस पूछ लीजिए बढ़िया, बट ये मत पूछिए कि वो इससे पहले क्या थे, ये बड़ा गंदा क्वेश्चन है मेरे भाई। बट हाँ इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछा गया अभी हाल फिलहाल, तो आपको ध्यान रखना है। मैं कह रहा हूँ कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस माइंड में होना चाहिए कि इस तरीके के क्वेश्चन भी बन सकते हैं। ओके नेक्स्ट, जियोजित एक कंपनी है और जियोजित के सीजे जॉर्ज हैं और इन्होंने अभी TiE Kerala life time achievement award मिला है इनको, ठीक है। तो जियोजित के सीजे जॉर्ज ने TiE Kerala life time achievement award जीता या इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। क्लियर भाइयों? CJ George founder managing director of Geojit financial services, इनको TiE Kerala life time achievement award दिया गया। फंक्शन कोची में रहा था, सिंपल वन लाइनर है, ये अच्छी न्यूज है। एयरबस बेलुगा, ओके, दुनिया के सबसे बड़े मालवाहक विमानों में से एक एयरबस बेलुगा हैदराबाद हवाई अड्डे पर उतरा।
ओके, वर्ल्ड का लार्जेस्ट कार्गो एयरप्लेन है और ये हैदराबाद एयरपोर्ट पे लैंड हुआ था। एयरबस बेलुगा लेंथ है इज 56 मीटर। अरे भैया ये देखो पॉइंट समझो, यहाँ पर इन्होंने बोला है world's largest, world's largest, one of the world largest. अगर सिर्फ लिखा होता वर्ल्ड लार्जेस्ट तो ये विश्व का सबसे बड़ा, one of the world largest मतलब इससे भी कोई बड़ा मेरे भाई। तो ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट में से एक है। इसकी लेंथ कितनी है? 56 मीटर है। 56 मीटर इसकी लेंथ हो गई। अब यार अगर ये one of the world largest तो लार्जेस्ट कौन सा है? 84 मीटर का, समझना। वर्ल्ड का जो बिगेस्ट कार्गो एयरक्राफ्ट है इसका नाम है Antonov A N two two five, Antonov A N two two five. और ये फर्स्ट लैंडिंग इंडिया में इसकी हुई थी राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट में हैदराबाद में 2016 में। अब 2016 के बाद यहाँ पर 2022 में एक और की लैंडिंग हुई है। 2016 में जो हुआ था वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट 84 मीटर का, ओके, इसका नाम है Antonov A N two two five, fifty six metre का है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट कार्गो एयरप्लेन में से एक एयरबस बेलुगा। ओके, ये दोनों पॉइंट याद रखने हैं। डन मेरे भाई, डन, क्लियर। देखो यार 2100 बच्चे देख रहे हैं, लाइक 851 चल रहे हैं, मतलब क्यों नहीं करते हो, कर दिया करो भाई लाइक, ठीक है, कुछ नहीं मिलता इसका। <laughs> आपको लगता होगा कुछ कहेंगे यार don't back for like, don't back for views, है ना, सब्सक्राइब मत करो, फिर क्या करें बताओ, संत बन जा, प्रवचन दें क्या फिर, है, और फिर वो बन गए तो कृपा आएगी, ऐसा करने लगे वैसा करने लगे, फिर अरे यार ये फिर ढोंगी है, मतलब अलग तरीके से बात करोगे ना तो हर समझो यार जरा, ठीक है, तो फटाफट लाइक वाइक किया करो यार, <clears throat> नहीं तो फिर तुम्हारे चक्कर में मेरे को बाबा बनना पड़ेगा। ये यूक्रेन का है ना जो डिस्ट्रॉय हो गया वॉर में, अरे गुड, एक बार जरा ढूंढ के बताइएगा ये यूक्रेन का है क्या डिस्ट्रॉय हो गया, ठीक है, नहीं करते सर आपको लाइक, हाँ ऐसा ना कहो। 1015, क्या बात है, ये सोते हैं इसका मतलब बीच बीच में खो जाते हैं कहीं, नहीं तो लाइक करने में चूकेंगे नहीं, ठीक है, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। होता नहीं बीच बीच में जैसे हम लोग क्लास वगैरह में होते थे, टीचर के सामने बैठे तो ऐसे रहते हैं बिल्कुल, ऐसा होता नहीं फिजिकली बैठे हुए हैं, बिल्कुल प्रेजेंट है, बिल्कुल फिजिकली प्रेजेंट है, मास्टर को लग रहा है अरे भाई क्या छोरा है, आंखों में आंखें डाल के बात कर रहा है, मास्टर सामने मुस्कुरा रहा है, क्या बात है बेटा यहाँ से, और लेकिन आज छोरा कहीं और ही चल रहा है, अच्छा अच्छा बाइक चल रही है, मैं बैठा हुआ हूँ, बाइक दौड़ा रहा हूँ, कोई और भी बैठा हुआ है, बिल्कुल मज़ेदार चल रहा नहीं चल रहा, होता नहीं होता मेरे भाई। ख्वाबों में तो मेरे दोस्त मेंटली कहीं और पर प्रेजेंट है, फिजिकली यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। और मास्टर ने पूछ लिया कुछ, तब मेरे भाई लुटिया डूब गए हैं। होता नहीं होता ऐसा भाई, बहुत बार हुआ होगा बहुतों के साथ। तो ये कारण होता है जब फोकस नहीं होते, जो फोकस होते हैं ना मेरे भाई, फोकस होते हैं उनके लिए एक घंटे का सेशन एक घंटे का रहता है। जो फोकस नहीं होते उन बेचारों के लिए दोबारा उनको पढ़ना पड़ता है, दोबारा सुनना पड़ता है। अरे यार एक काम करो, पॉज करो, पहले पीछे चलते हैं, क्या news थी उसकी तरफ चलते हैं, क्योंकि ख्यालों में खो जाते हैं बीच बीच में। ये इंपॉर्टेंट है। Tata steel chess India tournament रहा। अब इसमें इवेंट में विजेता कौन थे? अर्जुन एरिगेसी और दूसरे रमेश बाबू वैशाली। ओके, तो ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है। अर्जुन जो एरिगेसी है, इन्होंने ब्लिट्ज टाइटल जीता है ठीक है, टाटा स्टील चेस इंडिया इस टूर्नामेंट में। और रमेश बाबू वैशाली हैं, इन्होंने ब्लिट्ज वीमेन चैंपियन बनी है। तो पुरुष महिला दोनों आप पकड़ सकते हैं, यहाँ पर ध्यान रखिएगा किसने कौन सा टूर्नामेंट जीता। मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये ज्यादा है, ये दोनों किस खेल से संबंधित है, ये दोनों किस खेल से संबंधित है, अर्जुन एरिगेसी और रमेश बाबू वैशाली। ओके क्लियर भाई, दोनों चेस से संबंधित है। नेक्स्ट यार आगे बढ़ते हैं। बायोकॉन बायोलॉजिक्स, इन्होंने श्रीहर्ष तांबे को अपना एमडी एंड सीईओ बनाया। न्यूज बहुत अच्छी है, इंपॉर्टेंट मार्क करना। बायोकॉन बायोलॉजिक्स ने श्रीहर्ष तांबे को एमडी एंड सीईओ बनाया। सिंपल शब्दों में बाय ये बायोकॉन बायोलॉजिक्स के एमडी एंड सीईओ का नाम क्या है, श्रीहर्ष तांबे। ओके, श्रीहर्ष तांबे, बस इतना याद रखना है। He took over from Arjun, ये नाम अच्छा बनेगा, अर्जुन चंदावरकर, चंदावरकर। ओके, मैंने बोला ना किसको किसने रिप्लेस किया, जिसको रिप्लेस किया वो अच्छा न्यूज है, ठीक है, मतलब अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। अर्जुन चंदावरकर, ओके डन। और अब ये यहाँ पर क्या बना दिए गए हैं, non independent director who will continue non serve as the non executive non independent director on the board of Biocon Biologics. Okay good, मतलब अर्जुन जो चंद्र, ये चंदावरकर है, ये as an as a non executive non independent director के तौर पे काम करेंगे। और जो अब एमडी एंड सीईओ होंगे वो श्रीहर्ष तांबे होंगे, श्रीहर्ष तांबे। क्लियर भाइयों, Shrihars Tambe. Jindal Stainless partnered with Renew Power, अभी कोलैबोरेशन हुआ है रिन्यू पावर के साथ जिंदल स्टेनलेस का, किस चीज के लिए, 300 मेगावाट का रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट बनाने के लिए। ये बहुत अच्छी न्यूज है ये वाली। जिंदल स्टेनलेस ने 300 मेगावाट अच्छा ऊर्जा परियोजना स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया, रिन्यू पावर के साथ। ये रिन्यू पावर के साथ 300 मेगावाट का अच्छे ऊर्जा परियोजना स्थापित करने के लिए किसने समझौता किया, तो जिंदल स्टेनलेस ने ये समझौता किया है। Okay, Jindal Stainless signed a contract with country's largest renewable energy company Renew Power to deploy utilities, ये हटाइए, ठीक है, to its facility at the Jajpur Odisha. ठीक है, the project will generate 700 million unit per year, 700 unit ये 700 मिलियन यूनिट पर ईयर ये इस प्रोजेक्ट के माध्यम से जनरेट की जाएँगी through a mix solar wind technology. Read कर सकते हो point. Project will begin commercial operation 2024 तक इसका काम शुरू हो जाएगा। Okay, and this innovative wind solar hybrid system will accelerate adoption of clean energy. Simple है यार, लैंग्वेज लिखे लास्ट की तीन, मुझे नहीं लगता कि पढ़ने के लिए तो सही है, क्वेश्चन वहाँ से बनने जा रहा है। जिंदल स्टील ने देश की सबसे बड़ी नवीकरणीय ऊर्जा कंपनी रिन्यू पावर के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए, जिसके तहत उड़ीसा के जाजपुर स्थित संयंत्र को बिजली की आपूर्ति के लिए एक यूटिलिटी स्केल कैप्टिव नवीकरणीय ऊर्जा स्थापित विकसित की जाएगी। ओके, रीड कर लेना इसको, क्लियर है किसका किससे कोलैबोरेशन हुआ ये याद रखना है। रिन्यू पावर 2011 में बना था, चेयरमैन सीईओ सुमंत सिन्हा है। ओके, हेडक्वार्टर हरियाणा के गुड़गांव में है। Renew Power was the first Indian renewable energy company to cross commission capacity milestone 1 gigawatt, 2 gigawatt, 5 ये रीड कर लेना। ये बाकी के दो पॉइंट आपके लिए पढ़ने के लिए, अपने लिए हेडक्वार्टर, चेयरमैन और कब बना, 2011 में बना था। एम ये CEO chairman Sumant Sinha, headquarter Haryana के गुरुग्राम में। क्लियर है भाइयों, डन।
Parakram Diwas celebrated in Rajasthan to mark fifty first anniversary of Longewala battle. Okay, तो लो, ये लोंगेवाला जो युद्ध रहा था, ठीक है, इसकी इक्यावनवीं वर्षगांठ के अवसर पर राजस्थान में पराक्रम दिवस मनाया गया। तो फिफ्टी फर्स्ट एनिवर्सरी इंडिया की जो विक्ट्री रही थी लोंगेवाला बैटल में, ओके, ड्यूरिंग दी 1971 वॉर, जब 1971 की वॉर रही थी ना, तो उस दौरान जो लोंगेवाला बैटल थी उसकी फिफ्टी फर्स्ट एनिवर्सरी को यहाँ पर मार्क किया गया। सेलिब्रेशन रहा था जैसलमेर मिलिट्री स्टेशन में, ओके, राजस्थान में 5 दिसंबर को। इंडिया पाकिस्तान के बीच में 1971 में one of the biggest and most decisive battle में से एक ये लोंगेवाला बैटल। अच्छी न्यूज़ है, ठीक है। कहाँ पर रहा था ये भी याद रखना, ये जैसलमेर मिलिट्री स्टेशन या फिर लोंगेवाला वॉर मेमोरियल राजस्थान, यहाँ पर ये सेलिब्रेशन रहा था 5 दिसंबर को। टेक्नोएक्स, कोई भी इवेंट हो रहा है, कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है, उसका वेन्यू क्या है, ये इंपॉर्टेंट बनता है। तो ये जो टेक्नोटेक्स 2023 है, इसको मुंबई में 22 से लेकर 24 फरवरी 2023 तक आयोजित किया जाएगा। अब ये टेक्नोटेक्स है क्या, ये लाइन पढ़ो, ये लार्जेस्ट इवेंट है टेक्निकल टेक्सटाइल इंडस्ट्री के क्षेत्र में। अब ये जो कपड़ा क्षेत्र मेरे भाई, ये सिंपल शब्दों में टेक्सटाइल इंडस्ट्री समझ लो। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के क्षेत्र में एक इवेंट आयोजित किया जा रहा है और उस इवेंट का नाम है टेक्नोटेक्स। टेक्नोटेक्स, और टेक्नोटेक्स कहां पर होगा? मुंबई में। तो टेक्नोटेक्स मुंबई में रहेगा। ये लार्जेस्ट इवेंट है टेक्निकल टेक्सटाइल इंडस्ट्री के क्षेत्र में। बस इतना पॉइंट पकड़ना है। उसके अलावा इसे कौन ऑर्गेनाइज करने जा रहा है वो पॉइंट पकड़ सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल करेगा भारत सरकार का, और federation of chambers of commerce and industry यानी फिक्की करेगा under the national technical textile mission. अब मेरे लिए एक और इंपॉर्टेंट बन गया पॉइंट यहाँ पर, प्लीज होमवर्क में लिखना ये वाला point, national technical textile mission. अब देखो फिक्की तो पढ़ना है ही है, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल कौन देख रहा है ये तो पढ़ना ही है। मैं बार बार बोल रहा हूँ स्टैटिक उठाना पड़ेगा। टेक्सटाइल मंत्रालय कौन देख रहा है, टेक्सटाइल मंत्रालय जो देख रहा है उसका कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है, ठीक है, ये सारी चीजें ध्यान रखनी है। उसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, ये federation of Indian chamber of commerce and industry, इसके साथ मिलकर टेक्सटाइल मिनिस्ट्री इस इवेंट को ऑर्गेनाइज कर रहा है। आप एनटीटीएम को आपको पढ़ना है, ये मैं ही दूंगा यार, तुम्हारे बस की बात नहीं है, ये तो मैं, मैं पढ़ाने के लिए, पढ़ने के लिए बोलूंगा तो फिर उसका मतलब क्या बनेगा, है ना। इसके डेटा मैं दे दूंगा, बस की बात इसलिए नहीं, मैथ रीजनिंग इंग्लिश इतनी सारी चीजें कवर करनी है, फिर फाइनेंशियल अवेयरनेस, तो ये इसका डेटा मैं तुम्हें कल प्रोवाइड कर दूंगा। इस न्यूज को समझना, bank का इंश्योरेंस क्या होता है? bank का इंश्योरेंस होता है जब bank और इंश्योरेंस कंपनी दोनों समझौता करते हैं। अब इंश्योरेंस कंपनी bank से समझौता क्यों करेगी, समझिएगा। अब इंश्योरेंस कंपनी की जो पॉलिसी है उसको बेचनी है, किसको बेचे? कस्टमर बेस अगर कम है तो क्या करेंगे, कस्टमर नहीं है तो क्या करेंगे मेरे भाई, वो टाई अप करेंगे। ऐसे लोग जिनके पास कस्टमर है, तो bank के पास कस्टमर है, bank के पास डेटा है अच्छा खासा, तो वो bank के पास जाएंगे, कहेंगे कि लीजिए हमारी पॉलिसी अपने कस्टमर को बेचिए, जो भी पैसा आएगा उसमें से एक निश्चित आपको ऐसा कमीशन हम दे देंगे, या जो आपका शेयर बनता है वो हम आपको दे देंगे। इसे बोलते हैं bank का इंश्योरेंस पार्टनरशिप, जब bank और इंश्योरेंस दोनों आपस में समझौता कर लेते हैं इंश्योरेंस पॉलिसी को बेचने के लिए। तो यहाँ पर जो आईसीआईसीआई लंबार्ड है, इसने एयू स्मॉल फाइनेंस bank के साथ bank का इंश्योरेंस पार्टनरशिप करी है। या कुछ जगह आपको मिलेगा कॉर्पोरेट एजेंसी एग्रीमेंट लिखा हुआ, कॉर्पोरेट एजेंसी एग्रीमेंट मतलब उसका यही है।
बाकी आईसीआईसीआई लंबार्ड का headquarter Mumbai Maharashtra, MD and CEO Bhargav Das Gupta है और एयू स्मॉल फाइनेंस bank का हेडक्वार्टर जयपुर है, MD and CEO Sanjay Agarwal है। टैगलाइन चलो आगे बढ़े बदलाव हमसे है। ओके, चलो आगे बढ़े बदलाव हमसे है। क्लियर है भाइयों? नेक्स्ट, अच्छी न्यूज है ये वाली। India ranked eighth among countries at the highest risk of mass killing. तो जो दोस्त मास किलिंग की बात की जा रही है दो हज़ार बाईस से तेईस, दो हज़ार बाईस तेईस का एक डेटा आया है, इसमें बात करी है कि इंडिया की बात करें तो इंडिया आठवें नंबर पे है, हाईएस्ट रिस्क, ये कीवर्ड बनेगा, highest risk of mass killing में पाकिस्तान टॉप पर है, शीर्ष पे पाकिस्तान है। और भारत की बात करें तो भारत आठवें नंबर पे है। टॉप टेन कंट्रीज में आपको दिखाता हूँ, टॉप टेन कंट्री में पाकिस्तान पहले नंबर पे है मास किलिंग में, दूसरे पे यमन है, तीसरे पे म्यांमार, चौथे पे चैड है, पांचवें पे इथोपिया। इंडिया का नंबर जो आता है भारत इसमें आठवें नंबर पे मास किलिंग के मामले में। ओके, तो Pakistan has for the third time in a row, लगातार तीसरी दफा है जो कि टॉप है highest risk of experiencing mass killing, mass killing के मामले में। बस आपको कीवर्ड याद रखना है, मास किलिंग में कौन सा देश टॉप पर है, पाकिस्तान पहले नंबर पे है। और ये third time in a row मतलब लगातार तीसरी बार ये टॉप पर चल रहा है। Pakistan top the list this year, Yemen दूसरे पे, म्यांमार तीसरे पे, इथोपिया पांचवें पे, नाइजीरिया छठे, अफगानिस्तान सातवां, एक सौ बासठ देशों में। और इंडिया की बात करें, इंडिया आठवें नंबर पे रहा है highest risk of mass killing में दो हज़ार बाईस तेईस में। ओके, तो अर्लियर दूसरे नंबर पे था, अब इंडिया घट के आठवें नंबर पे यहां पर आ गया। पाकिस्तान टॉप पर है, बस आप इतना याद रखिए, ठीक है, पाकिस्तान टॉप पर। We don't like you, like you very much. हो क्या बात है, बहुत बढ़िया, ये याद रहेगा ये सिर्फ। चलो आगे बढ़ते हैं। Nagpur metro set record for longest double decker viaduct. इसका मतलब क्या है, लॉन्गेस्ट डबल डेकर वायडक्ट। अब देखो, अब जमीन से ऊपर चलिए मेरे भाई, एक आपको ये दिख रहा है, एक आपको दिख रहा है, यहाँ आपकी मेट्रो चल रही है और यहाँ पर ये क्या है, हाईवे बना हुआ है। तो वही बात कर रहा है कि Nagpur metro set record for longest double decker viaduct. अब लॉन्गेस्ट का मतलब क्या है समझते रहा। Nagpur metro है successfully created Guinness world record, इन्होंने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है लॉन्गेस्ट डबल डेकर वायडक्ट बनाकर 3140 मीटर का है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, 3140 मीटर, 3140 मीटर का है and was achieved by the Wardha road in Nagpur. ये रीड कर लेना। Double decker viaduct carries a highway flyover on the first level, ये हाईवे फ्लाईओवर हो गया पहले लेवल पे, और उसके ऊपर यहाँ पर मेट्रो रेल है on the second level, making it the three tier transport system with the existing highway at the ground level. Simple है। डबल डेकर का मतलब जिनको समझ में ना उनके लिए यहाँ पर देखिए हाईवे ये बना हुआ है, नीचे रोड चल रहा है अलग, उसके ऊपर यहाँ पर हाईवे बना हुआ है और उसके ऊपर मेरे भैया मेट्रो चल रहा है, ठीक है, इसकी बात की गई है। मेरे लिए फिर इंपॉर्टेंट बनेगा 3140 मीटर का, 3140 मीटर, ओके, 3140। अब ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में बनाया गया लॉन्गेस्ट डबल डेकर। लॉन्गेस्ट का कितना लॉन्गेस्ट, कितना लंबा मेरे भाई, तो 3140 मीटर का, ओके, 3140 मीटर।
Razorpay enabled merchant to accept you credit card payment by UPI. अब मर्चेंट मतलब कौन है? व्यापारी। व्यापारी मतलब दिमाग में आप, दिमाग में आना चाहिए कि आप जब दुकान दुकान पे जा रहे हो, कहीं पे शॉपिंग करने जा रहे हो, तो उन जो व्यक्ति से सामान खरीद रहे हो वो हो गए मर्चेंट, वो हो गए व्यापारी। अब उनके लिए बोला है रेजर पे ने कि वहाँ से जैसे कोई अगर मैं हूँ, आप हैं, कोई भी पेमेंट करने जा रहा है और क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करते हैं तो यूपीआई के माध्यम से भी लिया जा सकता है। तो रेजर पे ने enabled merchant to accept credit card payment, credit card payment by UPI. Okay, इसे जरूर याद रखना, रेजर पे व्यापारियों को यूपीआई के माध्यम से क्रेडिट कार्ड के इससे भुगतान स्वीकार करने में सक्षम बनाता है। हिंदी छोड़िए, इंग्लिश पकड़ लीजिए। Now RuPay credit card being enabled on UPI, Razorpay merchant can begin accepting credit card payment. Read कर लेना, बाकी सारे पॉइंट ये हैं, लास्ट वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट बनेगा। जो HDFC bank, Punjab national bank, union bank और इंडियन bank के कस्टमर हैं, पहले इनको यहाँ पर ये बेनिफिट दिया जाएगा। ये जो डेवलपमेंट है ये एक्सिस bank के साथ किया गया है, एक ये पॉइंट बन सकता है। ओके, ये किसके साथ मिलकर रेजर पे ने किया है? एक्सिस bank के साथ मिलकर। और customer of HDFC bank, PNB, union bank, Indian bank, ये पहले एंजॉय करेंगे इसके बेनिफिट को। क्लियर? नेक्स्ट यार, रेजर पे 2014 में बना, कर्नाटक के बैंगलोर में इसका हेडक्वार्टर है। एमडी एंड को फाउंडर का नाम है शशांक कुमार। हेडक्वार्टर पकड़ लेना। मेटा ने एक एग्रीमेंट किया एयरटेल के साथ high speed data digital services provide करने के लिए। ओके, मेटा एयरटेल, ये कोलैबोरेशन हो गया मेटा का एयरटेल। मेटा मतलब पहले फेसबुक नाम था, अब मेटा इसने समझौता कर लिया एयरटेल के साथ high speed data digital services provide करने के लिए। ओके, अब ये एयरटेल और मेटा ये दोनों मिलकर इन्वेस्ट करेंगे ग्लोबल कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर में। ग्लोबल कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर में एयरटेल और मेटा दोनों मिलकर इन्वेस्ट करेंगे। साथ में communication platform as a services, okay, C P A S full form पकड़ लो उसकी, ठीक है, communication platform as a service, communication platform as a service. तो दोबारा पढ़िए, एयरटेल और मेटा ये jointly global connectivity infrastructure C P A S इनमें इन्वेस्ट करेंगे। ओके, जो भी इमर्जिंग रिक्वायरमेंट है कस्टमर और एंटरप्राइजेस की भारत में, उन सभी को सपोर्ट करने के लिए एयरटेल ने यहाँ पर मेटा और एसटीसी के साथ भी पार्टनरशिप करी है टू अफ्रीका पल्स को एक्सटेंड करने के लिए इंडिया में। अब ये, ये टू अफ्रीका ये है क्या? ये वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट सबसी केबल सिस्टम है, ठीक है। अब ये क्या है? ये जो टू अफ्रीका ये जो पल्स है ये वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट सबसी केबल सिस्टम है। इसको इंडिया तक एक्सटेंड करने के लिए यहाँ पर मेटा, एयरटेल मेटा और एसटीसी के साथ समझौता हुआ है। अच्छी न्यूज चल रही है ये वाली, देखिए ऐसे पॉइंट पूछ लेना तो बहुत सारे लोग तो स्किप करके ही आ जाएँगे, अरे यार ये क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, ये किस तरीके क्वेश्चन है, पढ़ के चलिए। बाकी सारे पॉइंट तो रीड करने वाले हैं, बाकी ये दो स्टार्टिंग के इंपॉर्टेंट बनेंगे। ओके, नेक्स्ट यार, एयरटेल उन्नीस सौ पचानवे में बना, headquarter New Delhi, chairman Sunil Bharti Mittal, MD and CEO Gopal Vittal. Okay, Gopal Vittal MD and CEO है। क्लियर भाइयों?
इंडिया ने अभी एक माइग्रेशन मोबिलिटी एग्रीमेंट किया है जर्मनी के साथ। जितने भी समझौते होते हैं ना सब इंपॉर्टेंट बनते हैं, अपने लिए इंपॉर्टेंट है माइग्रेशन मोबिलिटी एग्रीमेंट। ओके, और इंडिया का माइग्रेशन मोबिलिटी एग्रीमेंट किसके साथ हुआ? जर्मनी के साथ। किस चीज के लिए? To facilitate easier access for people to study, research, work in both countries. अब दोनों देशों में जो भी, जैसे हम लोग यहाँ पर हैं, अब जर्मनी के लोग हैं, अब एक दूसरे को यहाँ पर स्टडी, रिसर्च, वर्क करने के लिए अलाउ करने के लिए इजी, इजीली मेरे दोस्त एक्सेस प्रोवाइड करने के लिए माइग्रेशन मोबिलिटी एग्रीमेंट किया है। मेरे लिए इंपॉर्टेंट बनेगा माइग्रेशन मोबिलिटी एग्रीमेंट भारत का किसके साथ हुआ? जर्मनी के साथ, जिसकी कैपिटल बर्लिन है, करेंसी यूरो है, फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर वहां के राष्ट्रपति हैं और चांसलर का नाम है, यहां पर लिखा नहीं है, ओलाफ स्कॉल्ज। ओके, उनका नाम भी याद रखिएगा। Capital Berlin, currency euro, president का नाम है Frank Walter Steinmeier, Frank Walter Steinmeier. ठीक है, आज की द हिंदू की न्यूज थी वर्ल्ड का जो मतलब लार्जेस्ट रिटेल एनबीएफसी। एनबीएफसी क्या है? एनबीएफसी मेरे दोस्त bank जैसा काम करता है, जैसे bank डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, लोन प्रोवाइड करता है, ये भी डिपॉजिट भी एक्सेप्ट करता है और लोन भी प्रोवाइड करता है। दो प्रकार की होती है, deposit taking NBFC, non deposit taking NBFC. Okay, जो नॉन डिपॉजिट है वो डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करती हैं, सिर्फ लोन प्रोवाइड कर रही हैं। फाइन, मतलब सिंपल bank जैसा इसका नेचर होता है। कुछ अंतर है इसमें, वो बात की चीज अभी समझ लो। एनबीएफसी bank जैसा होता है, लार्जेस्ट रिटेल एनबीएफसी कौन सा बन गया है आफ्टर मर्जर? तो श्रीराम फाइनेंस, तो श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस और Shriram city union finance limited, ये दोनों आपस में मर्ज हो गए। ठीक है, Shriram transport finance, Shriram city union finance, इन दोनों का मर्जर हुआ और मर्जर के बाद श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड बन गया और जिसकी वजह से ये लार्जेस्ट रिटेल एनबीएफसी है। इसकी जो टोटल नेटवर्थ है वो 40,900 करोड़ रुपए और असेट अंडर मैनेजमेंट 1,71,000 करोड़। आप नेटवर्थ याद रखिए 40,900 करोड़ रुपए, 40,900 करोड़ रुपए। ओके, क्लियर है? देखो ये ऐसी न्यूज है ना, इनमें से अंदर से पूछेगा। Jugal Kishore Mohapatra has been named as the chairman. Jugal Kishore Mohapatra ये चेयरमैन है और Maya Sinha appointed as an independent director. I hope यार गाइस क्लियर होगा ये वाला पॉइंट। जुगल किशोर मल्होत्रा, ओके, मोहपात्रा, मोहपात्रा, ठीक है। नेक्स्ट देखना, अक्लेम्ड फ्रेंच ऑथर डोमिनिक लैपेरे, इनका निधन हो गया। तो French writer Dominique Dominique Lapierre, author of best selling book on India like Freedom at Midnight and City of Joy. बाप रे बाप, अच्छी न्यूज है यार, ठीक है। 91 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया। इनका नाम है Dominique Lapierre. Okay, French writer थे, राइटर थे पहले तो लेखक थे, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरे फ्रांस से थे, ये इंपॉर्टेंट है। इन्होंने भारत के ऊपर एक किताब लिखी थी फ्रीडम एट मिडनाइट। ये यार दोस्त याद रखना, पूछ लेगा फ्रीडम एट मिडनाइट। अब आप कहोगे सर ये वो कितनी पुरानी, ऐसे कैसे पूछ रहा है, समझना या बुक ये तो सर current affairs का पार्ट नहीं रही, ऐसे उठा उठा के पूछेगा वो, क्योंकि ऑथर का निधन हुआ वो नहीं पूछ रहा मेरे भाई ये क्या थे कैसे थे, ठीक है। उसने उठा लिया कि freedom of freedom at midnight के लेखक कौन है, ठीक है, सिटी ऑफ जॉय के लेखक कौन है, इस तरीके से आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है भाई। <clears throat> क्लियर इतना?
तो ये जो उन्नीस सौ पिचासी का इनका नोवेल है city of joy, about the hardship of a rickshaws puller in Kolkata. Okay, ये पढ़ सकते हैं, अच्छी है यहाँ पर न्यूज़। मतलब देखो किसी के निधन हो गया और हम कह रहे हैं अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि अपने काम की है ना इसलिए मेरे भाई, ठीक है। चलो ये रहा ओवरऑल सेशन यार, I hope यार क्लियर आएगा। थोड़ा लोडेड लोगों को लग रहा होगा जो पहली दफ़ा जुड़े होंगे, जो रेगुलर होंगे इनके लिए ये सारी चीज़ें आसान होंगी। कल हम लोग जुड़ेंगे और काफ़ी कुछ कंपाइलेशन के साथ, कंपाइलेशन में दोबारा से जुड़ते हैं, कंपाइलेशन ऐड करते हैं मेरे भाई जो रिसेंट के हैं। बाकी जितने भी दोस्त मित्र भाई जितने भी हैं और जिनका टारगेट है कि 2022 एग्जाम को क्रैक तेईस को क्रैक करना, उनके लिए फाउंडेशन प्रो बैच हमारा शुरू हो चुका है। ट्वेंटी एट से ये बैच स्टार्ट हुआ है। इसमें आपको maths, reasoning, English, general awareness की क्लासेस चैप्टर वाइज कराई जा रही है। 2023 जिनका टारगेट है, जिनको बेसिक से सारी चीज़ें पढ़नी है, बेसिक प्री और मेंस को टारगेट करना है, प्री और मेंस का दोनों का लेवल अचीव करना है, तो उनके लिए रीजनिंग के लिए, इंग्लिश के लिए, मैथ्स के लिए और मेरे फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए वॉरियर 5.0 इसकी क्लासेस हैं मेरे दोस्त चल रही हैं। प्रॉपर क्लासेस हैं, मंडे टू फ्राइडे का शेड्यूल है मेरे दोस्त, ढाई बजे से चार बजे तक मेरी क्लास होती है। बाकी एक बार विजिट करिए आप, आपको समझ में आ जाएगा एक बार adda247 वेबसाइट पे। ये जो चारों बैचेस हैं, इन चारों बैचेस के कॉम्बो को बोलते हैं आगाज फाउंडेशन बैच। और आगाज बैच के साथ अगर आप प्रिंटेड बुक लेना चाहते हैं तो ये बन जाता है आपका banking foundation pro batch. Okay, foundation pro का मतलब ये है कि आपको यहाँ पर live classes, recorded classes, PDF note तो मिल ही रहे हैं, ये आपको फाउंडेशन बैच में, आगाज बैच में दोनों में मिलते हैं, ठीक है। यहाँ तक तो सिर्फ ये फाउंडेशन प्रो में ये होगा कि ये बजाय छह महीने के नौ महीने इसकी वैलिडिटी है। स्पेशल क्लासेस एक्स बैंकर्स की इसमें ऐड की गई हैं, पांच फिजिकल बुक का सेट मिल रहा है। मैंने कहा फिजिकल बुक भी इसमें मिल रही है आपको, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जीए और एक practice, practice set, full length mock रहेंगे, संडे वीकली टेस्ट है, हैंड रिटन नोट्स दिए जा रहे हैं। जितनी भी क्लासेस होते हैं उसके hand written notes content team मेरे दोस्त पैरेलल लिख रही है, नोट्स प्रिपेयर करके आपको दे देती है। इसका टेलीग्राम ग्रुप बनवा दिया गया, उसमें शेयर हो जाती है और डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश की क्लासेस रहेंगी। ये बैच आपको पड़ेगा बेटा थ्री थाउजेंड रुपीज़ का, तीन हज़ार का ये बैच पड़ेगा। तीन हज़ार के बैच में आपको सारी ये सुविधाएं दी जा रही हैं, ये देख सकते हैं। ओके, आप चाहते हो कि नहीं सर मेरे को तो सिर्फ आगाज बैच चाहिए, तो आगाज बैच में फिर आपको सिर्फ ये तीन चीज़ें मिलेंगी जो अभी तक हर एक फाउंडेशन में मिलती हैं, लाइव, रिकॉर्डेड और पीडीएफ। उसके अलावा बाकी सारी सुविधाएं आपको ये मिलेंगी तो वो फाउंडेशन प्रो में। तो जिनको लेना है बेटा फाउंडेशन बैच अगर, तो वो ये वाला लीजिएगा। आप कुछ कहेंगे सर हमें तो महापैक चाहिए, क्या महापैक में इंक्लूड है? जो भी बैच प्रिंटेड बुक के साथ मिलेगा ये महापैक में इंक्लूड है आगाज बैच, लेकिन ये महापैक विद बुक किट में इंक्लूड है। बुक किट के साथ बैच जो भी होगा वो बुक किट के वाले में, जैसे bank महापैक इसमें आगाज बैच है, ठीक है, फाउंडेशन प्रो बैच इसमें नहीं है क्योंकि फाउंडेशन प्रो के साथ फिजिकल बुक मिल रही है, तो फिजिकल बुक वाला जो होगा वो bank महापैक विद बुक किट के साथ होगा। समझ में आ रहा है, क्लियर है ना? तो जिनको सिर्फ ये चाहिए कि नहीं मुझे तो आगाज बैच चाहिए और भी फैकल्टीज के बैचेस चाहिए तो फिर फिर bank महापैक। लेकिन जिनको चाहिए नहीं bank महापैक के साथ साथ मुझे स्टडी मटेरियल भी चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए, तो फिर bank महापैक विद बुक किट के साथ जाएगा। कोड आपको जिसमें इसमें जो लगाना बेटा वो आपके भाई का कोड है वाई वन सिक्स एट। ओके, इसके अलावा बाकी आपको test series, e books, mock चाहिए Y one six eight S code.
अब यार देखो sbi clerk मेंस आने वाला है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं current affairs financial awareness की इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ती है। sbi po मेंस भी रहेगा। तो वॉरियर प्रो बैच जो पहली दफा जुड़े हैं, ये फाइव इन वन बैच है। इस बैच में मैं आपको पांच बैचेस देता हूं। एक कंप्लीट फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए सीरीज चलती है वॉरियर 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, अब 5.0 चल रहा है, जल्दी मेरे भाई 6.0 आएगा। इसकी टाइमिंग जो है वो आपकी ढाई बजे से है, ठीक है, ढाई बजे से चार बजे तक इसकी क्लास चलती है। शाम को डेढ़ घंटे की क्लास होती है। आज भी हम लोग गवर्नमेंट स्कीम इसमें कवर करने जा रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको वीकली हंड्रेड MCQ देता हूँ। जैसे जुलाई के आपको चार वीडियो मिलेंगी, इसमें अगस्त की चार वीडियो मिलेंगी, सितंबर की आपको इसमें चार वीडियो मिलेंगी, अक्टूबर की चार वीडियो मिलेंगी। अब नवंबर की मेरे दोस्त आपको इस वीक में चार वीडियो मिल जाएंगी, ठीक है। तो नवंबर, अभी जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, हर एक महीने के आपको यहाँ पर current affairs मिलते हैं। इसको मैंने हंड्रेड हंड्रेड MCQ में तोड़ रखा है, मतलब एक वीक सौ MCQ, फिर दूसरा सौ MCQ, तीसरा, जिससे कि आप एक वीक कंप्लीट करें तो आपकी लगभग सौ, एक सौ दस न्यूज़ पूरी कंप्लीट हो जाएंगी और पूरे महीने की चार सौ, साढ़े चार सौ न्यूज़ यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगी। इस बैच को देखिए, इस बैच में, इस बैच में सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो MCQ में करा रहा हूँ उसमें जो ऑप्शन है उनको भी लिंक करके पढ़ाता हूँ और साथ के साथ एक्सप्लेनेशन भी देता हूँ हर एक न्यूज़ का। तो ये तो हो गया MCQ बैच, ये मंथली current affairs यहाँ डिटेल में पढ़ते हैं। ये हो गया वॉरियर 5.0। तो पहली शुरुआत अब यहाँ से करिए MCQ और फाइनेंशियल अवेयरनेस से। जब आपका एग्जाम आता है तो एग्जाम से पहले मैं कैप्सूल बैच आपके लिए लेकर आता हूँ। जैसे अभी आईबीपीएस पीओ के लिए पढ़ा था, rrb PO clerk के लिए पढ़ा था कैप्सूल बैच, वैसे पंद्रह दिन पहले आपके लिए sbi clerk के लिए आ जाएगा, आ चुका है वैसे स्टोर पे तो। और एक स्टैटिक gk बैच, इसकी जो प्राइस है वो 1496 है, ओके, चौदह सौ छियानवे, और इसके लिए वैलिडिटी आपकी बारह महीने रखी गई है। क्लियर है भाइयों? डन। नवंबर का कब मिलेगा बेटा? इस वीक में मिल जाएगा, ठीक है। पिछले वीक में तो मैं रहा ही नहीं मेरे भाई, बाहर ही रहा था, इस वीक में आपको मिल जाएगा, ठीक है। Bye bye, take care, Radhe Radhe दोस्तों। आज बारह बजे जुड़ेंगे, नवंबर के इंपॉर्टेंट डेज कराने जा रहा हूँ, ठीक है। Bye bye.